सलमान खान फायरिंग की घटना को लेकर खबरों में बने हुए हैं। एक्टर के गैलेक्सी अपार्टमेंट पर दो लोगों ने गोली चलाई थी। सुपरस्टार के साथ हुई इस घटना ने देश भर में चर्चा बटोरी। हालांकि पुलिस तुरंत हरकत में आई और दोनों बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया, जिन्हें बिहार का बताया जा रहा है। अब इस हमले पर सलमान खान के पिता सलीम खान ने रिएक्ट किया है। उन्होंने बेटे के दुश्मनों को जाहिल बताया है। गैलेक्सी अपार्टमेंट पर फायरिंग की घटना पर बात करते हुए सलीम खान ने मीडिया से बात की। इस दौरान उन्होंने बताया कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने उनके पूरे खान परिवार को एक्स्ट्रा पुलिस प्रोटेक्शन दिया है। सलीम खान ने बेटे सलमान खान को धमकाने वाले लोगों के बारे में बात करते हुए कहा, इन लोगों के बारे में क्या ही बात की जाए, ये जाहिल लोग हैं, कहते हैं मार देंगे तब पता चलेगा ना। उन्होंने आगे कहा, हमें कड़ी सुरक्षा दी गई है। मुंबई पुलिस ने हमें और हमारे दोस्तों को प्रोटेक्शन देने का आश्वासन दिया है। अगर वो दो लोगों को गिरफ्तार कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि वो इस पर काम कर रहे हैं। सलीम खान ने सलमान खान के काम को लेकर भी जानकारी दी। उन्होंने कहा, सलमान को अपने शेड्यूल के हिसाब से काम चालू रखने की सलाह दी गई है। सलीम खान ने आगे कहा, क्योंकि मैटर अभी पुलिस के साथ जुड़ गया है, इसलिए हमें इस पर ज्यादा बात करने से मना किया गया है। सलमान खान के वर्क फ्रंट की बात करें तो एक्टर के खाते में कई फिल्में हैं। ईद पर सलमान खान ने सिकंदर का ऐलान किया था। इसके अलावा उनके पास किक टू, the bull और प्रेम की शादी समेत दूसरे प्रोजेक्ट्स भी हैं। हालांकि अभी इन फिल्मों की आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। India twenty four into seven live T V के लिए डेस्क रिपोर्ट।